हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल Maurya ki rasoi vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम कद्दू और चने की दाल बनाएंगे। दोस्तों एक बार मेरे तरीके से बना करके देखिएगा, बहुत टेस्टी बनेगी। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। ये दोस्तों 250 ग्राम कद्दू है, इसको मैंने धुल के अच्छे से कट कर लिया, इसको मैंने बीज निकाल दिया है। और मैंने ये चने की दाल एक कटोरी है ये भर के मैंने इसको भिगा के रख दिया था 2 घंटे पहले, अच्छे से ये फूल गई है। दोस्तों मैं 3 लोगों के लिए बना रही हूँ, आप अपने हिसाब हिसाब से सामान एडजस्ट कर लीजिएगा। और मैंने एक कुकर लिया, उसमें मैंने दाल, कद्दू और आधा लीटर में पानी डाल दे रही हूँ। तो अपने हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। आधी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है और स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया मैंने। और दोस्तों इसमें मैं कुछ और भी चीज़ डाल रही हूँ, khatai डालूँगी मैं। अगर आपके पास khatai हो तो आप ज़रूर डालिएगा, नहीं हो तो कोई बात नहीं है। अब इसको हम बंद करके पकने के लिए रख देंगे। तो दोस्तों 8 से 10 सीटी आने दें इसमें, धीमे आंच पे थोड़ा पकाएं, मतलब मीडियम करके। एक कढ़ाई मैंने 2 chammach sarso oil डाला है, एक तेज़ पत्ते को मैंने हाफ करके डाला, तोड़ करके मतलब। और थोड़ा सा मैंने 8 से 10 कलियाँ लहसुन की छोटे छोटे काट के डाल दिया है। थोड़ा सा इसको होने देंगे, थोड़ा हल्का सा कलर चेंज होने देंगे। और इसमें हम आधी चम्मच छोटी jeera डाल दिया है, थोड़ा सा चटकने देंगे इसको। और तो मैंने 2 bari डाल दिया है दोस्तों, ये तोड़ करके। Bari की रेसिपी चाहिए तो कमेंट करिएगा। बस इसको भी थोड़ा सा हो जाने देंगे लाल, क्योंकि bari में थोड़ा सा होना चाहिए, इसको समय लगता है। तो बस ऐसे हम pyaj डाल देंगे। एक pyaj मैंने डाला है मीडियम साइज़ की, स्लाइस करके ऐसे। तो अब चलिए इसमें हम मिर्च डाल देते हैं। तो मिर्च अपने अनुसार से डालें दोस्तों, जितना आप तीखा कम ज़्यादा खाते हों। इन सबको थोड़ा सा भून लेंगे। और हम दोस्तों अब heeng डाल देंगे थोड़ा सा। तो मैं heeng अभी डाल रही हूँ, आप पहले भी डाल सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है इससे। तो बस थोड़ा सा इसको भून लेंगे अब हम। देखिए हो चुका है, हमें इससे ज़्यादा नहीं भूनना है। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे। तो मैंने एक बड़ा टमाटर डाला है, इसको कट करके ऐसे ही। थोड़ा 1/4 चम्मच मैं हल्दी पाउडर डाल दी, क्योंकि मुझे हल्दी पाउडर थोड़ा कम लग रहा था उसमें। तो आपका डालना हो डालिएगा, नहीं तो मत डालिएगा। अब इसमें दोस्तों हम धनिया पाउडर भी डालेंगे। तो चलिए हम एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देते हैं। तो हमें मसाले बहुत ज़्यादा कोई चीज़ नहीं डालना है, बस हमें थोड़ा सा डालना है। और थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया है ताकि हमारे टमाटर जल्दी गल जाएं। मैंने दाल में नमक कम डाला था थोड़ा। तो इसको हम ढक देंगे 1 मिनट के लिए, बस इससे ज़्यादा नहीं रखेंगे हम। तो चलिए हम देख लेते हैं 1 मिनट हो चुका है। तो देखिए टमाटर अभी खड़े हैं लेकिन सॉफ्ट हो गए हैं ये। अब इसको हम बिना ढके ही पकाएंगे ऐसे ही। देखिए इसको मैंने ऐसे पका लिया है, 1 मिनट 2 मिनट में लगा ये। और एक चुटकी भर लगभग, मतलब 1/4 चम्मच कह सकते हैं आप, ये मैंने गरम मसाला डाल दिया। बस इसको भून लेंगे थोड़ा सा। अब इसमें हम अपनी दाल डाल देंगे।
तो दाल मैंने गैस को नहीं बंद किया है, मैंने गैस को धीमा कर रखा है। तो दाल को थोड़ा सा चला के इसको हम एक मिनट के लिए फिर से ढक देंगे ताकि हमारा जो तड़का लगा उसकी महक अच्छे से आ जाए। देखिए ये हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है। और दोस्तों एक ज़रूरी चीज़ बताना था मुझे कि मैं बालाजी जा रही हूँ तो कुछ मुझे रूल फॉलो करना होता तो प्लीज़ आप लोग चैनल छोड़ के ना जाएँ। तो और ये देखिए मैं धनिया पत्ते डाल दिए, इसको अच्छे से चला के गैस को बंद कर देंगे। तो दोस्तों मुझे जाना है तो प्लीज़ आप लोग, हो सकता है वीडियो ना आए तो प्लीज़ आप लोग चैनल को अनसब्सक्राइब मत करिएगा। मैंने एक चम्मच घी लिया था, इसमें आधी चम्मच मैंने राई डाल दिया था। गैस को बंद कर दिया, मैंने राई चटक गई थी। अब मैंने डाल दिया दो सूखी लाल मिर्च तोड़ करके और लास्ट में थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगी और तड़का लगा देती हूँ मैं। तो चलिए हम तड़का लगा दिए थे दोस्तों, आपको दिखा नहीं पाए क्योंकि एक एक समय में दो चीज़ नहीं कर पाती हूँ के लिए। तो देखिए ये हो चुका है हमारा दाल। देखिए देखने में बहुत सुंदर लग रही है दोस्तों, आप खाइएगा बहुत टेस्टी लगती है, आपको सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो प्लीज़ दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर मैं
दोस्तों मैं बालाजी जा रही हूँ, हो सकता है कुछ दिन वीडियो ना आए तो प्लीज़ आप लोग चैनल छोड़ के ना जाएँ।